नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। Railway विभाग bihar को इस नए साल के अवसर पर एक बड़ी सौगात देने जा रहा है, जिसके तहत Railway विभाग ने इस बात की घोषणा कर दी है कि patna स्थित पटना साहिब स्टेशन पर अब 23 जोड़ी ट्रेनों का ठहराव किया जाएगा। ऐसे में ये अहम फैसला Railway विभाग ने सिख श्रद्धालुओं को देखते हुए लिया है। किन ट्रेनों का ठहराव पटना साहिब स्टेशन पर होने जा रहा है, कौन सी वो प्रमुख ट्रेनें हैं जिन पर जिनका जो स्टॉपेज है वो पटना साहिब पर बनने जा रहा है, आखिर क्या कुछ दिशा निर्देश जारी किया गया है Railway विभाग की तरफ से, क्या कहना है Railway विभाग का इस पूरे मामले के ऊपर और सिखों के लिए किन और किन स्पेशल ट्रेनों का परिचालन किया जाएगा पटना साहिब स्टेशन से सिखों के लिए, सिख श्रद्धालुओं के लिए, आइए इसके पूरे अपडेट आपको बताएं। IndianRailway ने 1 जनवरी 2022 से पटना साहिब रेलवे स्टेशन पर 23 जोड़ी ट्रेनों का ठहराव देने की घोषणा की है। इन ट्रेनों के ठहराव अस्थायी तौर पर देने की बात कही गई है। यह ट्रेनें पटना साहिब रेलवे स्टेशन पर 2 मिनट तक रुकेंगी। पूर्व मध्य Railway के अंतर्गत आने वाले पटना साहिब रेलवे स्टेशन पर तकरीबन 2 दर्जन जोड़ी ट्रेनों का ठहराव 1 जनवरी से 15 जनवरी 2022 तक के लिए किया जाएगा। इससे आम यात्रियों के साथ ही देश के विभिन्न हिस्सों से आने वाले सिख श्रद्धालुओं को भी सुविधा मिलेगी। भारतीय रेल की तरफ से इन सभी ट्रेनों की सूची जारी कर दी गई है। दरअसल सिखों के 10वें गुरु श्री गोबिंद सिंह जी की 355वीं जयंती है, जिसे सिख समुदाय प्रकाश पर्व के तौर पर मनाते हैं। गुरु गोबिंद सिंह जी का जन्म पटना साहिब में ही हुआ था। उनकी याद में यहाँ तख्त श्री हरमंदिर साहिब का प्रसिद्ध गुरुद्वारा स्थित है। हर साल प्रकाश पर्व के मौके पर यहाँ बड़ी तादाद में सिख श्रद्धालु जुटते हैं। प्रकाश पर्व को देखते हुए भारतीय Railway ने भी तैयारी की है। उसी के तहत पटना साहिब रेलवे स्टेशन पर 23 जोड़ी ट्रेनों का ठहराव किया गया है, ताकि दूर दराज से ट्रेनों से आने वाले श्रद्धालु आसानी से गुरुद्वारा पहुंच सके। Railway ने पटना साहिब रेलवे स्टेशन पर 23 जोड़ी यानी 46 ट्रेनों का ठहराव का आदेश दिया है। पूर्व मध्य Railway के मुख्य जनसंपर्क अधिकारी ने इस बाबत जानकारी दी है। Railway के आदेश अनुसार इन ट्रेनों का ठहराव 1 जनवरी से 15 जनवरी 2022 तक patna स्टेशन पर होगा और ट्रेनों की लिस्ट कुछ इस प्रकार है। तो हम ये लिस्ट आपको आपकी स्क्रीन पर लगातार दिखा रहे हैं कि किन ट्रेनों का ठहराव पटना साहिब स्टेशन पर होगा, ताकि प्रकाश पर्व के दौरान सिख श्रद्धालुओं को किसी भी परेशानी का सामना ना करना पड़े। ऐसे में सिख श्रद्धालुओं की सुविधाओं को देखते हुए Railway विभाग ने यह बड़ा फैसला लिया है। Railway विभाग bihar वासियों को एक बड़ी सौगात देते हुए 1 जनवरी से कुल 23 जोड़ी ट्रेनों का ठहराव पटना साहिब स्टेशन पर करने जा रहा है, ताकि पटना सिटी में जो यात्री रहते हैं, जो यात्री पटना सिटी के आसपास के इलाकों में रहते हैं, खासकर जो सिख श्रद्धालु हैं जो प्रकाश पर्व के दौरान पटना आएंगे जाएंगे, उनके लिए Railway विभाग ने उनकी सुविधाओं के मद्देनजर 23 जोड़ी ट्रेनों का परिचालन का फैसला लिया है। फिलहाल के लिए इस खबर में बस इतना ही है। न कई अपडेट्स के लिए हमारे साथ बने रहिए News4Nation में। नमस्कार।